अगर आपको कहा जाए कि आपको 12 सालों तक सूर्य की रोशनी नहीं देखनी है, यानी कि 12 सालों तक एक बंद कमरे में जिंदगी काटनी है, तो आप कैसा महसूस करेंगे? बेशक आप इसे मानने से इनकार कर देंगे, लेकिन यह जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि एक परिवार ऐसा भी है जिसने 12 सालों तक सूर्य की रोशनी नहीं देखी। इस परिवार के तीन भाइयों ने 12 साल से सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं देखा है और ना ही बदन पर सूर्य का प्रकाश ही पड़ा। अब क्या है पूरा मामला हम आपको बताएंगे। हम बताएंगे कि आखिर क्यों परिवार के तीन भाइयों ने 12 साल एक लंबे समय तक सूर्य की रोशनी नहीं देखी। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। एक माँ बाप गरीबी से जूझते हुए किसी तरह अपने तीन बच्चों की परवरिश करते हैं, अपने हिसाब से एक बेहतर परवरिश देते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि बुढ़ापे में भी इन तीनों बच्चों की परवरिश उन्हें ही करनी होगी। इस दर्द से भरी जिंदगी के बीच पिता शीतल सिंह कोरोना काल में तीन बच्चों को उसी हालत में छोड़कर चल बसे। बची है 60 वर्षीय मां सावित्री देवी, जो अपने तीनों दिव्यांग बच्चों की परवरिश कर रही है। एक छत के नीचे आंगन पर एक जगह बैठे दीपक सिंह, प्रदीप कुमार सिंह, प्रभाकर सिंह ने जब बारी बारी से अपनी व्यथा सुनाई तो तीनों भाइयों की आंखें भर आई और मां फूट फूट कर रोने लगी। शारीरिक रूप से दिव्यांग प्रदीप कुमार सिंह बताते हैं कि मस्कुलर डिस्ट्रॉफी नाम की उन्हें बीमारी है। ये बीमारी सबसे पहले उनके बड़े भाई दीपक सिंह को हुई थी, जिन्होंने 2001 में मैट्रिक की परीक्षा पास की और 2003 में इंटर करने के बाद जैसे ही स्नातक में दाखिला लिया, ये बीमारी उनके भीतर घर कर गई। अब तक बाकी तीनों भाई शारीरिक रूप से बिल्कुल स्वस्थ थे। बड़े भाई का इलाज बनारस, लखनऊ, दिल्ली के बाद कोलकाता में हुआ। तब पता चला कि इस बीमारी का इलाज भारत में नहीं होता, इसके लिए अमेरिका जाना होगा और इस बीमारी के इलाज के लिए कम से कम 40 से 50 करोड़ रुपया खर्च करना होगा। प्रदीप कुमार सिंह ने आगे बताया कि इसके 2 साल के भीतर मैं खुद इस बीमारी का शिकार हो गया। उसके 1 साल बाद मेरा छोटा भाई प्रभाकर भी इस बीमारी से खुद को नहीं बचा पाया, यानी कि एक एक करके तीनों भाई इसके शिकार हो गए। आज हम तीनों भाइयों को 30 से 35 वर्ष की उम्र में भी किसी भी काम के लिए घर से दूर जाने के लिए किसी की गोद का सहारा लेना पड़ता है। हालांकि सरकार भी इनकी कोई मदद नहीं कर रही। सरकारी सुविधाओं के नाम पर सिर्फ शौचालय और अंत्योदय कार्ड ही नसीब हो सका है।
हाल तो ये है कि राशन कार्ड भी अगस्त 2018 में बंद कर दिया गया, लेकिन काफ़ी प्रयास करने के बाद 2020 में राशन मिलना शुरू हुआ। माँ सावित्री देवी का हाल तो इतना खराब है कि अपने तीन बच्चों की दिव्यांगता के चलते तो पहले ही परेशानी थी, अब पति के गुजरने के बाद बच्चों की इस दशा से सुख चैन भी छिन चुका है। प्रभाकर आगे बताते हैं कि अभी तो हम लोगों की सेवा माँ ही कर रही है, लेकिन माँ की उम्र भी साठ वर्ष हो चुकी है, तो माँ भी चंद दिनों की ही मेहमान है। जब हम लोगों के सिर से माँ का भी साया उठ जाएगा तो हम तीनों की परवरिश कौन करेगा? इसे सोचकर हम परेशान हो जाते हैं। हम लोग तो ये भी सोचते हैं कि क्यों ना हम तीनों भाई एक साथ आत्महत्या कर लें। यह परिवार दिव्यांगता के बीच हर मुसीबतों से जूझ रहा है, एक एक दाने के लिए मोहताज हो चुके हैं। इन दिव्यांग भाइयों ने पिछले 12 साल से सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं देखा और ना ही बदन पर सूर्य का प्रकाश ही पड़ा है। बिना किसी के गोद लिए एक कदम भी चलना मुश्किल है और बेचारी बूढ़ी माँ तो गोद उठाने के लिए सक्षम ही नहीं, इसलिए बंद कमरे में ही जिंदगी कटती जा रही है। हालांकि ऐसी स्थिति में दिव्यांग भाइयों ने एक रास्ता निकाला है। यह भाई गांव के 10-20 बच्चों को ट्यूशन पढ़ाते हैं, जिससे कि दो वक्त की रोटी नसीब हो पाती है। बड़े भाई दीपक बताते हैं कि मस्कुलर डिस्ट्रॉफी नाम की बीमारी केवल पुरुषों में होती है, महिलाओं में नहीं होती। हम मात्र तीन भाई हैं, लिहाजा तीनों भाई इसके शिकार हो चुके हैं और हम सब आज एक तरह से अनाथ ही हैं। और अंत में नहीं पता क्या कहूँ, बस इतना कहूँगी कि आखिर सरकार की नज़र इस ओर क्यों नहीं जाती। इन लोगों की पुकार आखिर कौन सुनेगा? माँ के रहते ये भाई अनाथ हो चुके हैं, बिना खुद की मदद भी नहीं कर पा रहे। अब आपसे यही दरख्वास्त और उम्मीद है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ये वीडियो सरकार तक पहुंचे और इन भाइयों को कुछ मदद मिल जाए। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।